पार्ठ दो छिपा रहस्य कनाड़ा में मोट्रियल नाम का बड़ा शहर है वहाँ कई छोटी-छोटी सडके भी है उन्ने से एक है एडवर्ट स्ट्रीट उस सडक को पियरे जितनी अच्छी तरह जानता था और कोई भी नहीं उसका एक कारण था पिछले 30 सालों से पियरे उस सडक पर बसे सभी परिवारों को दूद बाटता था पिछले 15 सालों से पियरे की दूद गाड़ी को एक बड़ा सफेद घोड़ा किचता था घोड़े का नाम जोजफ था शुरू में जब वह गोड़ा दूद कमपनी के पास आया तब उसका कोई नाम नहीं था कमपनी ने पियरे को सफेद घोड़े के इस्तिमाल की इजाज़त दे दी पियरे ने प्यार से घोड़े की गरदन को सहलाया और उसकी आखों में जाक कर देखा यह एक समझदार भला और वफादार गोड़ा है मैं इसका नाम संत जोजफ के नाम पर रखूंगा क्योंकि वह एक नेक और दयालू इंसान थे पियरे ने कहा साल भर के अंदर ही गोड़े ने सडक का पूरा रास्ता रट लिया पियरे अकसर शेकी बखारता मैं तो लगाम चूता तक नहीं हूँ मेरे गोड़े को तो लगाम की जरूरत ही नहीं है तड़के सुबह पांच बजे ही पियरे दूद की कमपनी में रोजाना पहुँच जाता तब गाड़ी में दूद लादा जाता और फिर जोजफ उसे खीचता पियरे अपनी सीट पर बैठते ही जोजफ को पुछकारता और गोड़ा अपना मूँ उसकी और गुमा लेता आसपास खड़े अन्ने ड्राइवर कहते सब कुछ ठीक ठाक है पियरे जाओ इसके बाद पियरे और जोजफ इतमिनान के साथ सड़क पर निकल पड़ते पियरे के इशारे के बिना ही गाड़ी अपने आप एडवर्ट स्ट्रीट पहुँच जाती फिर गोड़ा पहले घर पर रुकता और पियरे को नीचे उतार कर दर्वाजे के सामने एक बोतल दूद रखने के लिए करीब 30 सेकिंड की महलत देता गोड़ा फिर दूसरे घर पर रुकता इस तरह पियरे और गोड़ा पूरी एडवर्ट स्टीट की लंबाई पार करते फिर गाड़ी को गुमा कर दोनों वापस आते सच मुच जोजफ बहुत होश्यार गोड़ा था अस्तबल में पियरे जोजफ की तारीफ करते ने थकता मैं कभी उसकी लगाम चूता तक नहीं हूँ कहां कहां रुकना है यह है उसे अच्छी तरह मालूम है अगर जोजफ गोड़ा गारी खीच रहा है तो मेरी जगाए अगर कोई अंदा आदमी भी हो तो काम चल जाएगा बरसो तक यही सिलसिला चलता रहा पियरे और जोजफ दीरे दीरे बुड़े होने लगे पियरे की मूचे अब पक कर सफेध हो गई थी जोजफ भी अब अपने गुटनों को उतना उचा नहीं उठा पाता था अस्तबल के सूपरवाइजर जैक को उनके बुड़ापे का पता तब चला जब एक दिन पियरे ल जर्वाजे पर दूद की बोतले रखना सिखा दो जैक ने कहा बाकी सारा काम तो वहा करता ही है एडवर्ड स्टीट पर बसे सभी 40 परिवारों को पियरे अच्छी तरह जानता था घर के नौकरों को मालूम था कि पियरे लिक पड़ नहीं सकता इसलिए वहा उसके लिए बहुत अच्छी थी वापस अस्तबल पहुँचकर बिना गलती किये वह जैक को दूद का सारा हिसाब बता देता जैक अपनी डायरी में तुरंथ हिसाब नोट कर लेता था एक दिन दूद कंपनी का मैनेजर सुभ़ सुभ़ अस्तबल का मुआयना करने पहुचा जैक ने प देखियो तो पियरे किस तरह अपने घोडे से बात करता है और घोडा भी कितने प्यार से अपना मूँ गुमा कर पियरे की बात सुनता है पियरे और गोडे में बड़ी गहरी दोस्ती है इस रहस्यों को बस यही दोनों जानते हैं कभी-कभी तो ऐसा लगता है जैसे दोनों हम पर हस रहे हो पियरे भला आदमी है पर बेचारा अब बुड़ा हो रहा है क्या मैं आपसे अर्ज करूं कि अब आप उसे रिटायर कर दे और उसकी पेंशन बान दे उसने उटसुकता से पूछा बात तो तुमारी ठीक है मैनेजर ने कहा पियरे अपना काम 30 साल से कर रहा है और कभी कहीं से कोई शिकायत नहीं आई उससे कहो कि अब वह घर पर बैठ कर आराम करे उसे हर महीने पूरी तंका मिलती रहा करेगी परंतु पियरे ने रिटायर होने से इंकार कर दिया उसे इस बात से गहरा धक्का लगा कि वह अपने प्यारे गोड़े जोजफ से रोज नहीं मिल पाएगा हम दोनों ही अब बूड़े हो रहे हैं उसने जैक से कहा हम दोनों अगर इखटे ही रिटायर हो तो अच्छा होगा मैं आपसे यह वादा करता हूँ कि जब मेरा गोड़ा रिटायर होगा तब मैं भी काम छोड़ दूंगा जैक एक भला आदमी था वह प काड़ी कीच रहा हो तब दोनों में से कोई भी बूड़ा नहीं लगता था लेकिन काम खत्म होने के बाद पियरे लंगडाते हुए सडक पर इस तरह दीरे दीरे चलता जैसे वह बहुत बूड़ा आदमी हो उधर गोड़े का भी मू लटक जाता वह हारा ठकासा अस्तबल म में वापस आता सुबह सुबह एक दिन जब पियरे आया तो जैक ने उसे एक बहुत बूरी खबर सुनाई पियरे आज सुबह जोजफ सोकर ही नहीं उठा वह बहुत बूड़ा हो गया था 25 साल की उम्र में घोड़े की वैसे ही हालत हो जाती है जैसी 65 साल की बूड़े आद तुम जाकर उसे देख तो लो पियरे घर लोटने के लिए वापस मुड़ा तुम समझोगे नहीं जैक जैक ने उसका कंदा थपतपाया फिक्र न करो हम तुमारे लिए जोजफ जैसा ही एक और घोड़ा डून देंगे और महिने भर में तुम जोजफ की तरह उसे भी पूर जलक रहा था ऐसा लगता था जैसे उसका दिल रो रहा हो आज छुट्टी ले लो पियरे जैक ने कहा परंतु पियरे उससे पहले ही घर वापस चल पड़ा था अगर कोई उसके पास होता तो वह अवश्य पियरे की आँखों से लुड़कते आशू देखता और उसका सुब दूद कंपनी के कई लोग वहाँ पहुंचे और पियरे की मृत शरीर को देखने लगे ट्रक ड्राइवर ने गुस्से में कहा यह आदमी खुद बखुद ट्रक के सामने आया गया शायद इसे ट्रक दिखा ही नहीं लगता है जैसे एक दम अंदा हो एम्बुलेंस का डॉक् करता था तुम्हें नहीं मालुम कि यह अंदा था नहीं नहीं जैक ने धीरे से कहा यह रहसे हम में से किसी को नहीं पता था सिर्फ उसके दोस्त जोजफ को पता था यह उन दोनों के बीच की आपसी बात थी सिर्फ उन दोनों